नकारात्मक ऊर्जा क्या है? जाने नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने के उपाय। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मेरे घर में नेगेटिव एनर्जी है, मेरे ऊपर नेगेटिव एनर्जी का प्रभाव हो गया है। जीवन पर नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव कैसे पड़ता है और कैसे इसके प्रभाव को दूर किया जाए? सबसे पहले यह जानते हैं कि नकारात्मक ऊर्जा होती क्या है। हर व्यक्ति और वस्तु से उसके स्वभाव के अनुसार तरंगें निकलती रहती हैं। व्यक्ति के अंदर से निकलने वाली तरंगें ज्यादा प्रभावशाली होती हैं, वस्तु से निकलने वाली तरंगें कम प्रभावशाली होती है, लेकिन प्रभाव दोनों का होता है। व्यक्ति की तरंग का और वस्तु की तरंग का प्रभाव अवश्य पड़ी रहता है। एक साथ जब ढेर सारी तरंगें इकट्ठा हो जाती हैं तो वह विशेष तरह की ऊर्जा बन जाती है। अच्छे संस्कार वाले व्यक्ति की ऊर्जा पॉजिटिव होती है, सकारात्मक होती है, जबकि खराब संस्कार वाले व्यक्ति की ऊर्जा नकारात्मक होती है। यह हमारे और हमारे प्रगति के बीच में आकर सब कुछ रोक डालती है। एक नकारात्मक व्यक्ति अपने घर में, अपने ऑफिस में नेगेटिव एनर्जी पैदा करेगा। इस तरह घर में नेगेटिव एनर्जी जमा होने लगेगी और एक दिन ऐसा आएगा जब उन्नति आगे बढ़ाने की स्थिति रुक जाएगी। कैसे पहचानेंगे कि घर में नकारात्मक ऊर्जा है या नहीं है? अगर घर में नकारात्मक ऊर्जा है तो मीठी चीज, मिठाई, चीनी अगर खुली रखी जाए और बावजूद इसके अगर इसमें चींटियां नहीं लगती तो इसका मतलब आपके घर में नेगेटिव एनर्जी इतनी ज्यादा है कि चींटियां भी वहां नहीं रहती। घर में बार बार तुलसी का पौधा लगाने के बावजूद सूख जाता है तो इसका मतलब भी यही है कि आपके घर में नेगेटिव एनर्जी ज्यादा है। अगर आपके घर में काफी पैसा बीमारियों में और दवाइयां में खर्च होता है तो इसका मतलब भी यही है कि आपके घर में नेगेटिव एनर्जी ज्यादा है। अगर बार बार घर की दीवारों पर सीलन आ जाती हो तो इससे भी आपको समझना चाहिए कि आपके घर में नेगेटिव एनर्जी ज्यादा है। जिन घरों में बार बार सीलन आ जाती है, तमाम उपाय करने के बावजूद अगर घर में सीलन बार बार रहती है तो इसकी वजह से घर में नेगेटिव एनर्जी पैदा होती है। इस तरह आप टेस्ट कर सकते हैं आपके घर में नेगेटिव एनर्जी है या नहीं है।